ये सातवां या आठवां स्केच है, जो मैं अभी अभी बनाकर हटा हूँ। पर वह बात, जो मैं कहना चाहता हूँ, इसमें कहीं नहीं जा सकी है। रेखाएँ हैं, कोण हैं, गोलाइयाँ हैं, और प्रभाववादी ढंग से बात कहने की तकनीक, पर वह जो मेरे अंदर है, बाहर नहीं आ सका है। बाहर आ गया होता तो मैं हल्का न हो जाता। अभी भी मेरे अंदर वही दर्द है, वही उदासी और अंधकार। यह एक अंधी भिखारिन का स्केच है। आम भिखारिनों जैसी भिखारिन, पास सोए हुए उसके दो बच्चे। इस भिखारिन को मैं हमेशा स्टेशन के बाहर बैठे हुए देखता हूँ। सुबह, दोपहर, शाम और रात हर समय। छोटा सा कद, सूखी लकड़ी सा शरीर, स्याह रंग, एक आदिकालीन भूख, एक ममता, जिसके बेआवाज ओंठ बच्चों का वास्ता दे रहे हैं। और दो अंधेरी आँखें, जो लोगों के कदमों की आहटों में उनके चेहरे पहचान रही हैं। पता नहीं, आज मेरे हाथ को क्या हो गया है। वह मेरे दिल की बात क्यों नहीं कह पा रहा है। मेरा विश्वास है कि जहाँ शब्द बात करने में असमर्थ हो जाता है, वहाँ रेखाएँ बात कह जाती है। एक प्रभाव ही तो पैदा करना होता है, प्रभाव जो बिना बोले ही दूसरों के दिल में उदासी, गमी या खुशी का भाव पैदा कर दे। यदि आज रेखाओं की चुप बोली भी बात न कह सकी, तो फिर वह बात कैसे कही जाएगी जो मेरे अंदर बर्फ की तरह जमी हुई है। आखिर मैं यह अंतिम स्केच भी फाड़ डालता हूँ और अलसाई हुई आँखों से खिड़की में से बाहर देखने लगता हूँ। सामने छोटे छोटे घरों की बस्ती है। रात का अंधेरा फैलना शुरू हो गया है। घरों में बत्तियाँ जल उठी हैं। किसी घर में दिया, किसी में लैंप, किसी में बिजली का बल्ब। रात के अंधकार में रोशनी से भरे हुए ये घर मेरे मन को आकर्षित करते हैं। रोशनी भी एक रंग है जो मेरी आँखों को मंत्रमुग्ध करती है। रोशनी को मैं सबसे सुंदर रंग मानता हूँ। रात के अंधकार में मंद मंद रोशनी से जगमगाते हुए घरों को मैंने कई बार चित्रित किया है। अंधकार में कोई जगमगाती हुई खिड़की, कोई जगमगाता हुआ दरवाज़ा, कोई जगमगाता हुआ रोशनदान। आज किसी किसी घर में जरा ज्यादा रोशनी है। किसी दरवाजे के सामने दो दिए जल रहे हैं। किसी मकान के ऊपर बिजली के रंग बिरंगे बल्बों की कतार है। आज 26 जनवरी है, हिंदुस्तान के पूर्ण स्वतंत्र गणराज्य बनने की सालगिरह। लोग खुशियां मना रहे हैं। मैं इन खुशियों को देखता हूँ। खुशियां भी रंग बिरंगी रोशनियां हैं, फीके और शोक रंग। मैं देशपांडे की राह देख रहा हूँ। उसे दफ्तर से आना है। वो एक दैनिक समाचार पत्र में काम करता है, संपादकीय विभाग में। यह उसी का कमरा है। मैं कुछ दिनों के लिए उसके यहाँ आया हुआ हूँ। उसने कहा था कि वह आज जल्दी ही आ जाएगा और मुझे साथ लेकर 26 जनवरी की रौनक दिखाने शहर ले चलेगा। 26 जनवरी के दिन इस शहर की रौनक देश भर में मशहूर है। इतनी रोशनी और कहीं नहीं की जाती, इतनी खुशियाँ और कहीं नहीं मनाई जाती। सुना है सारा शहर रोशनियों से जगमगा उठता है। इस शहर में तो आम दिनों में भी काफ़ी रौनक होती है। एक मेला सा लगा रहता है। रोशनियों से रास्ते और बाजार धुले रहते हैं। ऐसे शहर में 26 जनवरी की रात की तो बात ही अलग होगी।
मैं एक दो बार दरवाजे की ओर देखता हूँ। पता नहीं देशपांडे कब आए। मैं फिर खिड़की में से सामने की बस्ती को देखने लगता हूँ। दो साल पहले भी मैं यहाँ आया था, अपने शहर के आर्ट स्कूल के चित्रों की एक प्रदर्शनी के सिलसिले में। वे दिवाली के दिन थे। इस बस्ती में सैकड़ों दिए जलाए गए थे। दियों की कतारें ही कतारें, घरों की छतों पर दिए, घरों के अंदर भी दिए। घरों की नित्यप्रति की धुंध और उदासी दूर हो गई थी। रोशनी ने हर घर की रूपरेखा को उजागर कर दिया था। वनवास काटकर श्री रामचंद्र के अयोध्या लौटने की घटना को आज हजारों सालों के बाद भी लोग उसी चाव से खुशियां मना रहे थे। पर आज़ादी की खुशियों को तो अभी कुछ ही साल हुए हैं। फिर भी आज इस बस्ती में क्यों किसी किसी घर में ही रोशनी है। दरवाज़ा खुलते ही मेरा ध्यान टूटता है। देशपांडे जल्दी जल्दी आता है। आते ही संपादक को गाली देते हुए कहता है, जितनी जल्दी की सोचता था उतनी ही देर हो गई। खैर, कोई बात नहीं, रात भर रौनक रहेगी, अब सारी रात अपनी ही है। उसकी नज़र मेरे फाड़े हुए स्केचों की ओर जाती है, जो नीचे बिखरे हुए हैं। उन्हें देखकर वह बस मुस्कराता है, कुछ नहीं कहता। हम तैयार होकर शहर चल पड़ते हैं। स्टेशन पहुंचने पर एक क्षण के लिए मेरी नज़र उस भिखारिन पर पड़ती है, जिसका स्केच मैं बना रहा था। मुझे लगता है जैसे मैं उसका कर्जदार हूँ। कर्ज उतारे बिना मैं हल्का नहीं हो सकूंगा। मैं वहां रुकता नहीं, देशपांडे के साथ जल्दी जल्दी आगे बढ़ जाता हूँ। स्टेशन रोशनियों से जगमगा रहा है। लोकल गाड़ियां जैसे रोशनियों का सिंगार किए हुए आ जा रही हैं। उन पर बिजली के बल्बों से बनाए गए तिरंगे झंडे हैं। परी कहानियों में ही ऐसी गाड़ियों की कल्पना की जा सकती है। हम गाड़ी में चढ़ते हैं। लोगों से खचाखच भरी हुई गाड़ियां दो दो तीन तीन मिनट के बाद स्टेशनों पर रुकती हुई शहर की ओर जा रही हैं। लोगों की भीड़ है, शोर है, खुशियां हैं। सड़कें भी लोगों, कारों, बसों, ट्रकों से भरी हुई हैं। लोगों की घुटन से भरी हुई जिंदगियों को आज खुलकर हंसने, गाने, शोर मचाने का मौका मिला है। हम शहर के अलग अलग इलाकों में घूम रहे हैं। ज़्यादातर रोशनी सरकारी इमारतों पर है। जी खोलकर खर्च किया गया है। उनके सामने आम इमारतें झेपती हुई सी लगती हैं। बहुत कम रोशनी है उन पर। बस रंग बिरंगे पंद्रह बीस बल्बों की कतार या बल्बों से निर्मित तिरंगा झंडा या अशोक चक्र। जैसे कोई आर बस नाम के लिए एक दो गहने पहन ले। मेरी आंखें उन रोशनियों को लगातार पी रही हैं। रोशनी ही जिंदगी है, अंधेरा तो अज्ञात है। रोशनी ही एक ऐसा रंग है जिसमें कई रंग है। हम घूम रहे हैं। काश हर रात ही ऐसी रात हो, सारी जिंदगी ही ऐसी जिंदगी हो। रोशनी से धुली हुई रात, रोशनी से चमकती हुई जिंदगी। देशपांडे कहता है, अगर थके नहीं हो तो खास तौर पर एक जगह तुम्हें दिखाना चाहता हूँ।
आज की रात उसे देखना बहुत ज़रूरी है। तुम पसंद करोगे। मैं कहता हूँ, आज की रात जहाँ चाहे ले चलो। मैं सारी रात घूम सकता हूँ, कई रातें घूम सकता हूँ। वहाँ जाने के लिए हम एक बस में बैठते हैं। आज की रात बस का सफ़र भी परिलोक का सफ़र है। कुछ देर के बाद हम वहाँ पहुँच जाते हैं। इस बस्ती का देशपांडे ने पहले भी ज़िक्र किया था। यह इस शहर की बहुत ही घनी बस्ती है। बड़ी बड़ी मिलें हैं, जो रोशनियों से जगमगा रही हैं। छोटे छोटे तंग घरों में भी मध्यम सी रोशनी है। किसी किसी घर के सामने खास तौर पर रोशनी की गई है। किसी दरवाजे के सामने चार पाँच बल्बों की कतार, किसी दरवाजे के सामने लाल या हरे रंग का गुब्बारा। देशपांडे एक जगह रुकता है। इसी जगह में पकड़ा गया था, वह कहता है, इसी दिन। सन 1950 में जब हिंदुस्तान में ये दिन मनाया जा रहा था, वामपक्षी पार्टियों ने प्रदर्शन किए थे कि यह आज़ादी अधूरी है, हमें पूरी आज़ादी चाहिए। वे भी कैसे दिन थे, पर अब वे दिन बहुत दूर चले गए हैं। मैं उस स्थान को देखता हूँ और फिर चारों ओर नज़र घुमाता हूँ। शहर के जिस इलाके से हम आए थे, उसके मुकाबले यह इलाका बिल्कुल अलग सा है। छोटे छोटे घरों की बहुत घनी बस्ती है यह मिले उसमें सिर निकाले हुए बहुत ऊँची लगती है। रोशनियों से जगमगाती हुई होने के कारण और भी ऊँची। हम काफ़ी देर तक वहाँ की सड़कों पर घूमते रहते हैं, छोटी छोटी तंग गलियों में घूमते रहते हैं। आखिर देशपांडे पूछता है, अब कहाँ चलें? फिर वहीं चलें जहाँ से आए हैं, या कहीं और चलें? मैं कहता हूँ, नहीं, अब घर चलो। काफ़ी थकावट महसूस हो रही है। रात के दो बज रहे हैं। वहाँ से हम पास के एक लोकल स्टेशन पर जाते हैं। गाड़ी में बैठते हैं। रोशनियों के सिंगार में किसी परीलोक से आई गाड़ी। आखिर हमारा स्टेशन आता है। स्टेशन से बाहर निकलते हैं तो अनायास ही मेरी दृष्टि बाएँ हाथ जाती है, जहाँ भिखारिन बैठा करती है। मुझे ये देखकर हैरानी होती है कि वह अभी तक वहीं बैठी हुई है। उसके दोनों बच्चे पास में सोए हुए हैं और वह हाथ पसारे अपनी चुप आवाज़ में आ जा रहे लोगों से पैसे मांग रही है। एक ममता जिसके बेजबान ओंठ बच्चों का वास्ता दे रहे हैं, और दो अंधेरी आँखें, दो अंधेरी आँखें, दो अंधेरी आँखें। मुझे लगता है मेरे चारों ओर अंधेरा ही अंधेरा है। एक लहराता हुआ अंधेरा, एक जमा हुआ अंधेरा। वहां से घर पहुंचने तक मैं चुप रहता हूँ। देशपांडे एक बार कोई बात करता है, पर मेरी चुप्पी नहीं टूटती। हम घर पहुंचते हैं। खिड़की में से सामने की बस्ती की ओर देखता हूँ, जो अब अंधकार में सोई हुई है, फटे कपड़े पहने किसी थकी हुई आर की तरह। आखिर मैं उधर से नज़र हटा लेता हूँ। फिर कागज़ पेंसिल लेकर उस भिखारिन का स्केच बनाने लगता हूँ। बस देखते देखते मेरे अंदर का गम जैसे पिघल कर बाहर आ जाता है।
और वह स्केच बन जाता है, जिसे मैं इस बार किसी कीमत पर फाड़ने के लिए तैयार नहीं हूँ। मेरा विश्वास फिर से दृढ़ हो जाता है कि मेरे हाथ मेरे दिल की बात कहने में असमर्थ हैं। मैं देशपांडे को स्केच दिखाता हूँ। स्केच को बड़े ध्यान से देखते हुए उसके ओठों पर हल्की सी मुस्कुराहट है और आंखों में अंधी भिखारिन की आंखों का अंधेरा। वह कुछ नहीं बोलता, बस देखे जा रहा है। फिर उसके ओठों की मुस्कुराहट गायब हो जाती है और आंखों का अंधेरा और गहरा हो जाता है।